मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology more than twenty years. हमारी डिलीवरी हो चुकी है। ये छोटा सा नन्हा सा जीव दिन रात बुला रहा है। हमारा बदन भी एकदम संवेदनाशील हो गया है, कहीं दर्द है, कहीं खिंचाव है और घर वालों का पूरा फोकस ही चेंज हो गया है। पूरा फोकस वो नन्ही मुन्नी जान की तरफ जा रहा है। लेकिन हमारे बदन में इतने सारे बदलाव हो गए हैं। काश ये बदलाव मुझे पहले पता होते तो ये जर्नी एकदम आसान हो जाती थी। तो आज के इस वीडियो का टॉपिक बहुत ही सिंपल है, लेकिन उतना ही महत्वपूर्ण है। काश ये 10 बातें हमें डिलीवरी से पहले मालूम होती। उनमें से पहली बात है हमारे पेट का फूले ही रहना। डिलीवरी हो गई, बेबी तो बाहर आ गया, लेकिन हमें मालूम ही नहीं था कि अपना पेट ऐसे ही फूला रहेगा जैसे कि हम 6 मंथ प्रेग्नेंट है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, डिलीवरी के बाद जो ब्लीडिंग होता है वो कितने दिन तक रहता है और वो क्यों होता है। किसी का तो 10 दिन में रुकता है और किसी का 6 हफ्ते तक चला रहता है। तीसरी महत्वपूर्ण बात, ये Breastfeeding इतना डिफ़िकल्ट होता है, ये किसी ने बताया नहीं था, क्योंकि Breastfeeding को गलत तरीके से, गलत लैच की वजह से निपल्स पे घाव बन जाते हैं, छेद बन जाते हैं और वो बहुत दर्दनाक होते हैं। काश हमें पता रहता कि फीडिंग की एग्जैक्ट टेक्निक क्या है और हमारी लैक्टेशन कंसल्टेंट से पहले ही मुलाकात होती थी तो ये फीडिंग आसान बन जाता था। चौथी महत्वपूर्ण बात, जब नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है तब वजाइना के यहाँ स्टिचेस रहते हैं, इसको हम एपिजियोटॉमी बोलते हैं। बैठने के वक्त, उठने के वक्त वो थोड़ा दर्द करते हैं, कभी-कभी 2-3 हफ्ते तक वो दर्द होता है। लेकिन काश ये बात हम पहले से जानते थे तो उसके लिए हम रेडी रहते थे। और पांचवी बात, डिलीवरी के बाद हार्मोन्स के बदलाव की वजह से हमारे बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। वो काफ़ी हद तक बाल का गिरना बहुत ही सामान्य होता है, लेकिन ये हमें पहले से पता नहीं होता। छठी महत्वपूर्ण बात, जब हम बेबी को फीडिंग के लिए ब्रेस्ट पे लगाते हैं और जब बेबी सकलिंग करना शुरू करता है तो उसके साथ हमारे पेट में एकदम खिंचाव सा आ जाता है। हर फीडिंग के वक्त ये दर्द होता है, इसको हम आफ्टर पेन्स बोलते हैं। यही हमें पहले मालूम नहीं था। सातवीं महत्वपूर्ण बात, डिलीवरी के बाद हमें पीठ दर्द रहता है। वो नॉर्मल डिलीवरी के बाद भी रहता है और सिजेरियन के बाद भी रहता है।
लेकिन उसको टालने के लिए, अवॉइड करने के लिए हमें क्या करना है, ये हमें पहले ही हम जान लेते थे तो ये पीठ दर्द जो बहुत ही सीवियर रहता है, ख़तरनाक रहता है, उससे हमें मुक्ति मिल जाती थी। और आठवीं महत्वपूर्ण बात, नॉर्मल डिलीवरी के पश्चात हमारे निचले अवयव थोड़े से डिस्टर्ब हो जाते हैं, खींचे खींचे होते हैं। ऐसा ही तान हमारे पेशाब की थैली पे पड़ता है, इसीलिए खांसने के बाद, छींकने के बाद हमारा यूरिन छूट जाता है, लीकेज होता है, उसको हम स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस बोलते हैं। लेकिन नॉर्मल डिलीवरी के बाद ये आम बात होती है और कुछ एक्सरसाइजेस से हम इससे बच सकते हैं। और नवी महत्वपूर्ण बात, डिलीवरी के बाद बुजुर्गों के कहने से हमारे डाइट में बदलाव आ जाते हैं। उसके साथ ही हार्मोन्स में सडन बदलाव आने से भी हमारे डाइजेशन पे बदलाव हो जाते हैं और इसकी वजह से हमें कब्ज की शिकार होती है, फीशर्स होती है। और दसवीं सबसे महत्वपूर्ण बात, डिलीवरी के बाद हमारी नींद हर दो घंटे से खुलने वाली है। हमें उठ के बैठना है, बैठ के बेबी को फीडिंग करवाना है। वो फीडिंग कभी 10-15 मिनट तक चलता है या कभी आधे घंटे तक चलता है, इसीलिए हमारी नींद पूरी ही नहीं होती। इससे हमारा मानसिक संतुलन ढल जाता है। काश ये सारी बातें हम डिलीवरी से पहले जानते थे तो ये एक खूबसूरत सा समय बहुत आसान हो जाता था। तो आज इस वीडियो में हमने जान लिया, काश ये 10 चीज़ें हमें डिलीवरी से पहले पता होती तो ये जर्नी बहुत आसान हो जाता था। आने वाले कुछ दिनों में इन सारी बातों पे हम विस्तृत वीडियो बनाएंगे। तब तक इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रह गए तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारे ये pregnancy related videos, infertility and gynaec related videos ज़रूर देखते रहिए। धन्यवाद।